हेलो एंड welcome, आपका स्वागत करता हूं मेरे इस वीडियो में जिसमें हम जानेंगे Citrix Bleed vulnerability के बारे में। और इस वीडियो का इंग्लिश वर्जन मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया था पिछले हफ्ते अपने चैनल पर। अब हम इसका अपने हिंदी व्यूवर्स के लिए हिंदी वर्जन आज अपलोड करेंगे। तो शुरुआत करते हैं Citrix Bleed vulnerability के थोड़े से इंट्रोडक्शन से। सो Citrix Bleed का ये vulnerability लगभग कुछ महीने पहले आया, लेकिन अभी कुछ एक महीना पहले ये बोइंग का जो रैंसमवेयर का इंसिडेंट हुआ, बोइंग जो एयरक्राफ्ट की कंपनी है जिसको अटैकर्स ने कॉम्प्रोमाइज़ किया और मे बी Citrix Bleed vulnerability थी जिसके जिसके ज़रिए उन्होंने बोइंग के नेटवर्क में एंट्री ली। तो उसके बाद से Citrix vulnerability को काफ़ी एक्सप्लॉइट किया जा रहा है बाकी अटैकर ग्रुप्स द्वारा भी। और दो हफ्ते पहले एक चाइना का बड़ा बैंक है आईसीबीसी, उनको भी Citrix Bleed vulnerability के ज़रिए अटैकर्स ने उनके नेटवर्क को कॉम्प्रोमाइज़ किया और बहुत सारा डेटा चुराया और फिर रैंसमवेयर जैसी सिचुएशन पैदा कर दी। तो इस इस वीडियो में हम Citrix vulnerability को थोड़ा सा डीप में थ्योरेटिकल एनालिसिस करेंगे कि ये vulnerability कौन कहाँ कैसी है, इसको कैसे एक्सप्लॉइट किया जा सकता है और इसको एक्सप्लॉइट करना कितना आसान है और कोड में Citrix के इंजन का जो कोड है उसमें कौन से पार्ट में ये vulnerability मिलती है और जो पैच पैच वाला जो SecurityUpdate वाला कोड आया था इसके लिए उसमें क्या करेक्शन की गई इस vulnerability को मिटिगेट करने के लिए। तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, बहुत डीप डाइव करेंगे थ्योरेटिकली इस vulnerability को पूरी तरह से डाइसेक्ट करने में और अंडरस्टैंड करने में। सबसे पहले शुरुआत करते हैं थोड़ा सा Citrix Netscaler के इंट्रोडक्शन के बारे में। ऑडियंस में से कुछ ऐसे लोग हो सकते हैं जिनको Citrix Netscaler क्या है इसके बारे में शायद ना पता हो। तो Citrix Netscaler एक ऐसा डिवाइस है जो ऐसा दिखता है, नेटवर्क डिवाइस है जो वीपीएन सर्विसेज प्रोवाइड करता है, फायरवॉल और लोड बैलेंसिंग प्रोवाइड करता है। तो मोस्टली रिमोट एक्सेस के लिए इसको यूज़ किया जाता है, वर्क फ्रॉम होम के सिनारियोज हों या फिर कुछ कंपनीज़ हैं, ऐसी कंपनीज़ होती हैं जो अपना बिजनेस आउटसोर्स करती हैं दूसरे कंट्रीज़ में और वहाँ के यूज़र्स जब उनके एनवायरनमेंट को कनेक्ट करते हैं तो Citrix के ज़रिए उनका वर्चुअल वर्क स्पेस यूज़ करते हैं काम करने के लिए। तो यूज़र्स अपने कोई भी डिवाइस से using Citrix Netscaler you know ये सारी सर्विसेज जो भी ऑर्गेनाइजेशन ने पब्लिश कर रखी हैं उनको एक्सेस करते हैं। तो अभी सवाल उठता है कि एक रेगुलर वीपीएन में और Citrix Netscaler में क्या फ़र्क है। रेगुलर वीपीएन आपको अपने ऑफिस नेटवर्क के साथ कनेक्ट करता है और उसको सिर्फ एक एक्सटेंड करता है, लेकिन Citrix Netscaler परफॉर्मेंस जहाँ पर ज़्यादा मायने रखता है और जहाँ पर रिमोट वर्कफोर्स बहुत ज़्यादा you know remote services का इस्तेमाल करने वाली है तो तब Citrix Netscaler जैसे ये वर्चुअल डेस्कटॉप्स या वर्चुअल एनवायरनमेंट्स ज़्यादा सूटेबल होते हैं। एक एग्जांपल इसका Citrix का मैं अपने घर में देखता हूँ, जहाँ पर मेरी वाइफ जो कि एक डॉक्टर है, एक हेल्थ एनालिटिक्स कंपनी के साथ काम करती हैं तो उनका रोज़ का दिन ऐसे होता है कि वो घर से ही काम करती हैं, रिमोट वर्कर हैं और उनकी सारी टीम रिमोट वर्कर है। तो वो अपने ऑफिस के नेटवर्क को कनेक्ट करने के बदले, वीपीएन को कनेक्ट करने के बजाय वो Citrix की जो यूआरएल पब्लिश की गई है उनके आईटी सर्विसेज द्वारा, उसको ब्राउज़र में खोलते हैं और फिर उसमें अपना लॉगिन पासवर्ड डालते हैं और फिर उसके बाद उनको ऐसा एक वर्चुअल वर्क स्पेस मिलता है। तो बेस लैपटॉप उनका जो प्रोवाइड किया गया है पूरी टीम को, वो बहुत ही बेसिक है, उसकी कॉन्फ़िगरेशन बहुत ही बेसिक है और जो भी हाई एंड एप्लीकेशंस उनकी टीम चलाती है, जो भी डॉक्टर पेशेंट रिलेटेड एप्लीकेशंस हैं और भी ईमेल तक जो सारी एप्लीकेशंस उनको इस वर्चुअल एनवायरनमेंट में मिल जाती हैं। और ये बहुत ही सिक्योर भी है क्योंकि इसके Citrix के पॉलिसीज़ उनके आईटी सर्विसेज ने ऐसी लगा रखी हैं कि कोई भी डेटा वो लोकली डाउनलोड नहीं कर सकते इस वर्चुअल वर्क स्पेस से और कोई भी डेटा वर्चुअल वर्क स्पेस अपने बेस लैपटॉप से इस वर्चुअल वर्क स्पेस में अपलोड नहीं कर सकते। तो पूरा एनवायरनमेंट कंटेन्ड रहता है इस, इसके अंदर। तो वो सिंस एक health care analytics US based company के लिए काम करती हैं तो वहाँ पे हिप्पा कंप्लायंस और PHI compliance, patient health information का कंप्लायंस बहुत ज़्यादा रहता है और उसके कारण क्लाइंट साइड से ये मतलब जिन्होंने ये बिज़नेस आउटसोर्स किया है उनकी तरफ से ये रिक्वायरमेंट होती है कि आप ऐसा एक वर्चुअल वर्क स्पेस प्रोवाइड कीजिए अपने एम्प्लॉयज़ को काम करने के लिए जो कि एक सिक्योर हो और जो ऐसी सिक्योरिटी प्रोवाइड करे कि जहाँ से डेटा कॉपी या अपलोड ना किया जा सके। और इसलिए जो बेस लैपटॉप है उस पर कोई भी कंपनी रिलेटेड एप्लीकेशन नहीं होती है और you know वो जब कनेक्ट करती हैं सुबह तो वो इस Citrix वर्चुअल वर्क स्पेस को एक्सेस करती हैं, इसी के अंदर ईमेल और सारी उनकी एप्लीकेशंस उनको मिल जाती हैं काम करने के लिए। तो ऐसे रिमोट वर्कर्स इसका Citrix Netscaler का इस्तेमाल करते हैं रिमोट एक्सेस सर्विसेज के लिए। तो रिमोट एक्सेस सर्विसेज के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है। तो आइए अब डीप डाइव शुरू करते हैं थोड़ा सा Citrix के vulnerability में और जानते हैं कि इस vulnerability को कैसे हैकर्स एक्सप्लॉइट करते हैं, क्या डेटा इस vulnerability को एक्सप्लॉइट करके चुराया जा सकता है और इसका वल्नरेबल कोड कैसा दिखता है और पैच्ड कोड कैसा दिखता है, ये सारी चीज़ें आप जानेंगे। तो सबसे पहले हैकर्स इन vulnerability को एक्सप्लॉइट करते हैं तो उनको सेशन कुकीज़, जो कि लॉग्ड इन यूज़र्स की सेशन कुकीज़ हैं, वो मिल जाती हैं इस हैक करने के बाद। और इसको हैक करने के लिए, इसको एक्सप्लॉइट करने के लिए हैकर को कोई ऑथेंटिकेशन की ज़रूरत नहीं है। विदाउट एनी ऑथेंटिकेशन हैकर इसको एक्सप्लॉइट कर सकता है रिमोटली और ये इन सेशन कुकीज़ जो कि लॉग्ड इन यूज़र्स की सेशन कुकीज़ हैं, इनको हासिल कर सकता है। तो जब एक यूज़र लॉगिन हो जाता है अपना यूज़र नेम पासवर्ड यूज़ करके एमएफए की पिन यूज़ करके, तो उसके बाद ये Netscaler डिवाइस Citrix अपने यूज़र्स को एक सेशन कुकी प्रोवाइड करता है उस सेशन के लिए। तो अटैकर इस vulnerability के ज़रिए इस C V twenty twenty three four nine six six को जब एक्सप्लॉइट करता है तो उसको वो लॉग्ड इन यूज़र्स की वो सेशन टोकन्स मिल जाती हैं। अब हम देखेंगे ये कैसे मिलती हैं और इन vulnerability को you know क्यों ऑथेंटिकेशन की ज़रूरत नहीं है एक्सप्लॉइट करने के लिए, ये सारी चीज़ें हम समझेंगे अगली स्लाइड्स पर। तो ये है Netscaler का पैकेट प्रोसेसिंग इंजन। इस डायग्राम के ज़रिए मैं Netscaler packet processing engine को दर्शा रहा हूँ, क्योंकि सारी की सारी vulnerability इस Netscaler packet processing engine में मिलती है। Netscaler packet processing engine में कंप्लीट TCP/IP का नेटवर्क स्टैक पाया जाता है, मतलब इसमें सारे पैकेट्स इसमें प्रोसेस होते हैं और मल्टीपल HTTP services भी इस Netscaler packet processing engine में पाई जाती हैं। तो जब भी ज़्यादातर कोई भी 99% vulnerability मिलती है Netscaler में, तो वो इसी Netscaler packet processing engine के कोड में ही मिलेगी। तो इस Netscaler packet processing engine में बहुत सारी functions होती हैं, बहुत लंबा कोड है, हज़ारों लाइंस का कोड है, लेकिन इसमें से स्पेसिफिकली ये तीन functions हैं, S N printf, N S triple A OAuth और N S triple A OAuth send open I D config और ये N S V P N send response. ये तीन functions हैं सी के जो इस vulnerability के डिस्कशन के लिए बहुत ही महत्व रखते हैं, because इन तीनों functions में ये vulnerability एग्जिस्ट करती है और ये तीनों फंक्शन जैसे आपस में एक दूसरे से कैसे इंटरेक्ट करते हैं, कैसे बात करते हैं, उस पर उसको समझ लेने से हमको इस vulnerability की अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी। तो एक एक करके मेरा प्लान है कि सबसे पहले मैं आपको ये functions समझाऊं कि ये सारे functions होते क्या हैं, और फिर उसके बाद हम देखेंगे कि ये कैसे इंटरेक्ट करते हैं एक दूसरे के साथ। और जैसे हमने functions के बारे में समझ लिया, इनके इंटरेक्शंस के बारे में समझ लिया, हमको समझ में आ जाएगा कि vulnerability कैसे एक्सप्लॉइट हो रही है और कैसे प्रोड्यूस हो रही है Netscaler packet processing engine के कोड में। तो सबसे पहले लेते हैं ये दो functions जो कि N S triple A O auth R और N S triple A O auth. ये दो functions को समझते हैं कि ये दो functions in Netscaler packet processing engine में करते क्या हैं, इनके क्या you know क्या क्या इनका रोल है इस Netscaler पैकेट प्रोसेसिंग इंजन में। तो ये दोनों फंक्शंस जो हैं ये ओपन आईडी कनेक्ट को इम्प्लीमेंट करने के लिए Netscaler पैकेट प्रोसेसिंग इंजन में यूज़ होते हैं। ओपन आईडी कनेक्ट क्या है ये अगर बहुत ही कम शब्दों में आपको बताऊं तो ये एक ऑथेंटिकेशन का प्रोटोकॉल है जो अलाउ करता है यूज़र्स को सिंगल साइन ऑन के लिए। यूज़र्स अपने एग्जिस्टिंग आईडी को यूज़ करके ओपन आईडी फंक्शनैलिटी को के ज़रिए ऑथेंटिकेट हो सकते हैं और ऑथराइज़ किया जा सकता है उनको क्या रिसोर्सेज अलाउड है पीछे यूज़ करने के लिए। ओपन आईडी कनेक्ट कैसे काम करता है इस पे मैंने, और ओऑथ और ओपन आईडी कनेक्ट इस पे मैंने बहुत ही एक डिटेल्ड वीडियो ऑलरेडी बना के अपने चैनल पे डाला हुआ है, तो अगर आपको डीप डाइव करना है तो आप उसको देख सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल इस डिस्कशन के स्कोप के लिए हम इतना ही समझ लेते हैं कि ओपन आईडी कनेक्ट क्लाइंट्स की जो आइडेंटिटी वेरिफिकेशन है, जो ऑथेंटिकेशन और ऑथराइजेशन जो उनको लगता है सर्वर के साथ ऑथेंटिकेट होने के लिए, उसमें ये इस्तेमाल होता है। और क्लाइंट यानी कि जो भी रिमोट वर्कर्स और सर्वर यानी कि Netscaler डिवाइस इसके साथ जब कनेक्ट होते हैं तो ये ओपन आईडी कनेक्ट का पूरा फंक्शनैलिटी पीछे बैकएंड में काम करता है, उनको ऑथेंटिकेट करवाने में, उनको ऑथराइज करवाने में क्या क्या चीज़ें उनको लगती हैं, उनके ऑथेंटिकेशन ऑथराइजेशन में ये जैसे कि ये कॉन्फ़िगरेशन डिटेल्स ये सारे पुल करने में इसका इस्तेमाल होता है। और ये दो vulnerabilities, सॉरी ये दो फंक्शंस, ये दो ओपन आईडी के फंक्शंस ये इस यूआरएल के ज़रिए एक्सेसिबल होते हैं यूज़र्स के लिए। तो यूज़र्स तो सिर्फ इतनी यूआरएल डालेंगे अपने ब्राउज़र में जो उनको उनके IT IT services ने दी होगी, और उसके बाद रीडायरेक्शन पीछे सेटअप होता है जो उनको इस फंक्शनैलिटी की तरफ, इस इन फंक्शंस की तरफ रीडायरेक्ट करता है, और फिर यहाँ पर ये सारी कॉन्फ़िगरेशन इन्फॉर्मेशन पुल होती है और ये पूरा काम बैकएंड में एक्सेस टोकन और आईडी टोकन एक्सचेंज का होता है। अब जनरली जनरली ये open ID connect end points, ये जो दो एंड पॉइंट्स इंप्लीमेंट किए गए हैं ये ओपन टू पब्लिक ही होते हैं। इनका ओपन टू पब्लिक होना ये vulnerability को प्रोड्यूस नहीं करता है। इन ओपन आईडी कनेक्ट जैसे ही आगे इंटरैक्ट करते हैं एस एन प्रिंटफ के साथ, हम वो आगे देखेंगे, उनके इंटरैक्शन और उनके कोड में कुछ vulnerability है जो कि इस अटैक को होने में मदद कर रही है। तो जस्ट because ये दोनों फंक्शंस ओपन टू पब्लिक हैं और अनऑथेंटिकेशन अनऑथेंटिकेटेडली एक्सेसिबल हैं, इसका मतलब ये नहीं कि ये you know vulnerable हो गया है। ये फंक्शंस दोनों कोई भी नेटवर्क डिवाइस हो जिसमें ये, या कोई भी एप्लीकेशन सर्वर हो जिसमें ओपन आईडी कनेक्ट इंप्लीमेंट होता है, तो ये दोनों फंक्शंस यूजुअली टिपिकली पब्लिक को एक्सपोज्ड होते ही हैं अनऑथेंटिकेटेड वे में। लेकिन जब भी ऐसे फंक्शंस, ऐसा कोड जो आप पब्लिक को एक्सपोज कर रहे हैं अपने सर्वर का, तो उसमें ध्यान रखना चाहिए कि उसका कोड बहुत ही सिक्योर वे और बहुत ही हाइजीन हो, हाइजीनिक हो, जिसमें कोई vulnerabilities या ऐसे कोई मिस इंटरप्रिटेशन जब वो इंटरेक्ट करता है दूसरे फ़ंक्शंस के साथ ऐसी ना हो, वो बहुत वो बहुत मायने रखता है। अब आगे चलते हैं और आ, समझते हैं दूसरा फ़ंक्शन जो कि N S V P N send response. ये फ़ंक्शन जो है ये ओपन I D connect के कोड के अंदर ही है, नेस्टेड है, यानी कि ओपन I D connect इस फ़ंक्शन को कॉल करता है क्लाइंट को रिस्पॉन्स भेजने के लिए। तो समझते हैं ये फ़ंक्शन क्या करता है। तो ये फ़ंक्शन यूज़ होता है, थोड़े शब्दों में अगर आपको बताऊँ तो अपने क्लाइंट्स को रिस्पॉन्स सेंड करने के लिए। तो जो रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स की जो साइकिल होती है, जब भी क्लाइंट सर्वर को कॉल करता है तो रिक्वेस्ट भेजता है, सर्वर बदले में जब रिस्पॉन्ड करता है तो सर्वर रिस्पॉन्स भेजता है कुछ कंपाइल करके। तो ये रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स की जो साइकिल है ये N S V P N send response handle करता है। जब भी क्लाइंट्स कुछ रिक्वेस्ट करते हैं तो N S V P N send response वो रिस्पॉन्स प्रिपेयर करके सर्वर से इन क्लाइंट्स को भेजता है। तो इसके लिए ये रिस्पॉन्सिबल है। अब जब इसको रिस्पॉन्स भेजना है क्लाइंट्स को तो इसको दूसरे फ़ंक्शंस के साथ भी इंटरेक्ट करना पड़ता है, ये देखने के लिए कि क्या डेटा प्रोसेस हुआ है मेमोरी में और उसके हिसाब से या इंजन में क्या डेटा प्रोसेस हुआ है और उसके हिसाब से इसको रिस्पॉन्स प्रिपेयर करना होता है क्लाइंट को सेंड करने के लिए। क्लाइंट ने अगर कुछ एच टी टी पी रिक्वेस्ट भेजी है कोई रिसोर्स एक्सेस करने के लिए, वो रिक्वेस्ट लो लेवल फ़ंक्शंस जैसे कि ये एस एन प्रिंटफ है, इनके द्वारा प्रोसेस की जाती है, राइट की जाती है मेमोरी में, और एक रिस्प उन और फिर उन रिटर्न एक्टिविटीज़ को, उन प्रोसेसिंग एक्टिविटीज़ को समझना, इन फ़ंक्शन के साथ इंटरेक्ट करके और एक रिस्पॉन्स प्रिपेयर करके फिर क्लाइंट को सेंड करना, इसके लिए N S V P N send response काम में आता है। अब जब N S V P N send response function, ये फ़ंक्शन जब क्लाइंट को रिस्पॉन्स भेजेगा तो इससे पहले ये एस एन प्रिंटफ के साथ इंटरेक्ट करेगा। S N printf function इसको बताएगा कि कितना अमाउंट ऑफ डेटा प्रोसेस हुआ है या क्या अमाउंट ऑफ डेटा आया था सर्वर पर जिसको प्रोसेस किया गया है, और उसके बेसिस पे ये N S V P N send response decide करेगा कि क्या साइज़, क्या अमाउंट ऑफ साइज़ का डेटा मुझे क्लाइंट को वापस भेजना है इन रिस्पॉन्स। और यहीं पे प्रॉब्लम आ जाती है, ये इंटरेक्शन को मिस इंटरप्रेट किया गया था because N S V P N send response function का जो कोड है वो आ, उसमें उसमें खराबी थी, उसमें vulnerability थी, वो कोड में एक चेक मिसिंग था जिसकी वजह से वो S N S N printf function का फ़ंक्शन के रिस्पॉन्स को मिस इंटरप्रेट कर बैठा और क्लाइंट को मिसकम्युनिकेट कर बैठा एक ज़्यादा डेटा के साथ। हम आगे देखेंगे बहुत ही डिटेल में कि हुआ क्या है।
फिलहाल इतना समझ लीजिए N S V P N send response function करता क्या है, इस स्लाइड का वो उद्देश्य था। नेक्स्ट फंक्शन जो S N print F function, तो ये हमारा थर्ड फंक्शन है जिसको हम समझ रहे हैं। जैसे कि पहले स्लाइड पे मैंने बताया कि तीन फंक्शंस हैं Netscaler पैकेट प्रोसेसिंग इंजन में जो इस vulnerability को प्रोड्यूस करने में रिस्पॉन्सिबल हैं। दो हमने देख लिए, थर्ड हम देख रहे हैं S N print F function. S N print F function का काम क्या होता है, ये बहुत ही स्पेसिफिक है सी और सी प्लस प्लस लैंग्वेज के लिए। हाई लेवल लैंग्वेज जैसे कि सिलेनियम, आर, पाइथन, इन सब में आपको S N print F function नहीं मिलेगा, क्योंकि S N print F function एक बहुत ही लो लैंग्वेज, लो लेवल लैंग्वेज का फंक्शन है, जैसे कि सी और सी प्लस प्लस, जिसमें सी और सी प्लस प्लस ये लो लेवल लैंग्वेजेस में इनमें मेमोरी जो होती है वो मैन्युअली अलोकेट की जाती है, तो इसीलिए उसके लिए ये S N print F function use होता है। पाइथन, आर, सेलेनियम, ये जो बड़ी, ये जो हाई लेवल लैंग्वेजेस हैं, इनमें जो ये मेमोरी एलोकेशन, ये सब चीज़ें जो हैं ये ऑटोमेटिकली और डायनेमिकली बैकएंड में हैंडल हो जाती हैं। डेवलपर्स को वो हेडेक नहीं रहता कि वो मेमोरी को मैन्युअली अलोकेट करें, तो इसलिए उन सब लैंग्वेजेस में ये एस एन प्रिंटफ फंक्शन नहीं पाया जाता है। तो फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक तो इसकी यह है, इसको समझने के लिए कि ये सिर्फ स्पेसिफिक है लो लेवल लैंग्वेजेस जैसे कि सी और सी प्लस प्लस के लिए। और इसका काम क्या है, ये बहुत ही वाइटल टूल है डेवलपर्स को, बिकॉज ये हेल्प करता है डेवलपर्स को मेमोरी अलोकेट करने के लिए। जब भी एप्लीकेशन डेवलप होती है तो डेवलपर्स डिसाइड करते हैं कि कौन सी स्ट्रिंग को कितना साइज दिया जाए मेमोरी में। अगर क्लाइंट अपना यूज़र नेम टाइप कर रहा है तो उस यूज़र नेम की जो स्ट्रिंग आएगी वो मेमोरी में जब प्रोसेस होगी, वो जो राइट होगी इंजन में, एप्लीकेशन के इंजन में, तो उसकी साइज़ क्या होनी चाहिए, उसकी बफर साइज़ को लिमिट करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। पहले एस एन प्रिंटफ फंक्शन नहीं होता था, सिर्फ प्रिंटफ फंक्शन होता था, और प्रिंटफ फंक्शन ये चेक नहीं देखता था कि आ, मतलब जो स्ट्रिंग आई है और जो साइज़ डिसाइड किया गया है क्या वो सेम है। अगर बफर साइज जो डिसाइड किया है डेवलपर ने उससे ज़्यादा की स्ट्रिंग आती थी तो वो एग्जीक्यूट हो जाती थी मेमोरी में, क्योंकि उस पर कोई चेक नहीं लगा था। तो एस एन प्रिंटफ फंक्शन एक चेक लगाता है कि मतलब अगर आप मान लीजिए, आपको एक एग्जांपल के ज़रिए बताऊं कि अगर डेवलपर ने डिसाइड की है कि यूज़र नेम पासवर्ड का जो पॉपअप आता है you know client के लिए, यूज़र्स के लिए, उसमें अगर कोई यूज़र नेम में उन्होंने डिसाइड किया है कि टेन बाइट्स से ऊपर का साइज़ नहीं एक्सेप्ट किया जा, जाएगा यूज़र नेम स्ट्रिंग के लिए, तो अगर कोई ट्वेंटी बाइट्स का स्ट्रिंग भेजता है यूज़र नेम के बॉक्स में डालकर कोई क्लाइंट, कोई यूज़र, कोई मलिशियस यूज़र, और वो स्ट्रिंग रिक्वेस्ट सर्वर के पास आती है तो S N printf check करेगा कि बफर का साइज़ तो 10 बाइट्स डिसाइड हुआ है और ये स्ट्रिंग है 20 बाइट्स की, तो वो उसको ट्रंकेट कर देगा, काट देगा, बाकी के 10 बाइट्स डिस्कार्ड कर देगा, उनको एग्जीक्यूट नहीं होने देगा मेमोरी में। और इससे बफर ओवरफ्लो अटैक्स जो हैं वो इससे पॉसिबल नहीं होते हैं फिर। तो एस एन प्रिंटफ उसके लिए एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है और ये बहुत ही महत्वपूर्ण सिक्योरिटी कंट्रोल था जो एप्लीकेशन डेवलपर्स के लिए अब उन्होंने अपने एप्लीकेशंस में इम्प्लीमेंट करना शुरू किया और जिससे बफर ओवरफ्लो अटैक्स का जो सिनेरियो था वो मिट जाता है। बिकॉज बफर ओवरफ्लो अटैक में आप मेमोरी साइज़ जो बफर साइज़ डिफाइंड है उससे ज़्यादा का कोई क्वेरी भेज के, कोई स्क्रिप्ट भेज के आप मेमोरी में अगर एग्जीक्यूट एग्जीक्यूट करवा दो और अगर एस एन प्रिंटफ जैसा फंक्शन ना हो तो आपका सर्वर क्रैश हो सकता है उस बड़े डेटा के साथ, बड़ी स्ट्रिंग के साथ, या फिर आपके सर्वर एप्लीकेशन कॉम्प्रोमाइज़ हो सकती है। तो इसीलिए मेमोरी जितनी डिफाइंड की गई है, बफर साइज जितना डिफाइन किया गया है स्ट्रिंग के लिए, उतना ही एग्जीक्यूट होना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है और एस एन प्रिंटफ फंक्शन यही प्रोटेक्शन एक प्रोवाइड करता है। और भी इसकी बहुत सारी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक इसकी ये है और जो कि इंपॉर्टेंट है इस vulnerability के डिस्कशन के लिए, इसका feedback mechanism. S N printf function developers को फीडबैक देता है या फिर you know application को एक फीडबैक देता है कि कितना डेटा आया था और प्रोसेस हुआ है। तो ये की कैरेक्टरिस्टिक है कि अगर कोई, फिर से इसको एग्जांपल के ज़रिए अगर आपको समझाऊं कि अगर कोई 20 बाइट्स की स्ट्रिंग भेज रहा है लेकिन आपने बफर साइज सिर्फ 10 बाइट्स का डिफाइन किया है और एस एन प्रिंटफ फंक्शन सिर्फ 10 बाइट्स ही प्रोसेस करेगा, बाकी की स्ट्रिंग को 10 बाइट्स को ट्रंकेट कर देगा, डिस्कार्ड कर देगा। लेकिन जब वो फीडबैक देगा डेवलपर को या फीडबैक देगा किसी और फंक्शन को, तो वो फीडबैक ये देगा कि 20 बाइट्स की स्ट्रिंग आई थी, अपनी रिटर्न वैल्यू में वो 20 बाइट्स बताएगा। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये जब डेवलपर्स एप्लीकेशन डेवलप करते हैं तो अगर जब उनको साइज डिफाइन करना है अपनी एप्लीकेशन में, तो अगर कोई ऐसा मैकेनिज्म है जो उनको फीडबैक दे रहा है टेस्टिंग के टाइम पे, किसी ने 10 बाइट्स डिसाइड कर लिया लेकिन बाद में जाके पता चला कि 12 बाइट्स या 15 बाइट साइज की वहाँ पे ज़रूरत है, तो एस एन प्रिंटफ फंक्शन ये फीडबैक देगा कि you know ये स्ट्रिंग जो आई थी या ये डेटा जो आया था ये टोटल कितना आया था। तो इसके ज़रिए डेवलपर को हेल्प मिलेगी कि वो अपना बफर साइज बड़ा या छोटा कर सकता है। तो ये एक फीडबैक मैकेनिज्म बहुत अच्छा है एस एन प्रिंटफ फंक्शन का।
कि वो बताएगा कि टोटल कितनी कितने साइज़ की स्ट्रिंग आई थी प्रोसेसिंग के लिए एप्लीकेशन इंजन में। तो अपनी रिटर्न वैल्यू में जब वो फीडबैक देता है तो वो टोटल स्ट्रिंग का फीडबैक देता है। वो ये फीडबैक नहीं देता है कि कितनी स्ट्रिंग राइट की गई मेमोरी में। अपने रिटर्न वैल्यू में वो बताएगा कि कितनी बड़ी स्ट्रिंग आई थी, कितने साइज़ की स्ट्रिंग आई थी। तो अगर किसी ने 20 बाइट्स की स्ट्रिंग भेजी है और सिर्फ 10 बाइट्स राइट हुआ है मेमोरी में, क्योंकि बफर साइज 10 बाइट्स डिसाइड हुआ था, तो वो रिटर्न वैल्यू में बताएगा कि 20 बाइट्स की स्ट्रिंग आई है। तो ये एक इंपॉर्टेंट फीडबैक था और ये एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है एस एन प्रिंटफ फंक्शन की। मैं बार बार इसको रिपीट कर रहा हूँ ये वाली कैरेक्टरिस्टिक को, because यही कैरेक्टरिस्टिक को मिस इंटरप्रेट किया गया Netscaler के कोड में और जिसके ज़रिए बफर ओवर रीड अटैक किए हुआ और जिससे बहुत सारा डेटा मेमोरी में से अटैकर को मिल रहा है। तो कैसे मिल रहा है हम आगे जाकर डिस्कस करेंगे। फिलहाल इस स्लाइड का उद्देश्य था आपको समझाना कि एस एन प्रिंटफ फंक्शन किस लिए होता है, क्या इसका यूज़ होता है। तो आइए अभी समझते हैं एक स्टैंडर्ड यूज़र रिक्वेस्ट और दो सिनारियोज मैंने यहाँ पे लिए हैं, एक अटैकर की रिक्वेस्ट और एक स्टैंडर्ड यूज़र रिक्वेस्ट। इनके ज़रिए आपको समझाऊंगा कि ये अटैक हो कैसे रहा है। तो पहले स्टैंडर्ड यूज़र रिक्वेस्ट, ये वाली रिक्वेस्ट में हम समझेंगे कि क्या डेटा आ रहा है, क्या कैसे प्रोसेस हो रहा है और रिटर्न क्या रिस्पॉन्स जा रहा है यूज़र को। अटैकर रिक्वेस्ट में हम समझेंगे कि कैसे अटैकर बड़ी साइज़ का डेटा भेज रहा है, राइट कितना हो रहा है और एस एन प्रिंटर फंक्शन अपनी रिटर्न में क्या रिस्पॉन्स दे रहा है और N S V P N send response जो कि क्लाइंट को रिस्पॉन्स देने के लिए रिस्पॉन्सिबल है वो क्या भेज रहा है। तो ये सब हम समझेंगे थोड़ा अभी स्लाइड पर। तो मान लीजिए ये स्टैंडर्ड यूज़र रिक्वेस्ट है, ये एक, ये एक जेन्युइन यूज़र है जो अपने Netscaler एनवायरनमेंट को, Citrix को एक्सेस कर रहा है अपने काम के लिए। इसने स्ट्रिंग साइज यहाँ पर मान लीजिए बफर साइज जो है, मैक्सिमम लिमिट जो कि राइट की जानी चाहिए बफर में, वो 10 बाइट्स डिसाइड हुई है। तो जो यूज़र है वो 10 बाइट की स्ट्रिंग भेज रहा है, Netscaler पैकेट प्रोसेसिंग इंजन इसको रिसीव करता है इस रिक्वेस्ट को, वो देखता है कि, और यहाँ पर एस एन प्रिंटफ फंक्शन का काम है कि वो Netscaler पैकेट प्रोसेसिंग इंजन जब इसके साथ कम्युनिकेट करेगा तो एस एन प्रिंटफ फंक्शन देखेगा कि बफर साइज क्या है। एस एन प्रिंटफ फंक्शन देखेगा बफर साइज 10 बाइट्स है, स्ट्रिंग 10 बाइट्स है, 10 बाइट्स लिखी जाएगी, कोई बफर ओवरफ्लो अटैक नहीं है यहाँ पर, लिखी जाएगी। और अपना रिस्पॉन्स जब ये एस एन प्रिंटफ फंक्शन अपनी रिटर्न वैल्यू में इसको N S V P N send response function को देगा तो बोलेगा 10 बाइट्स, रिटर्न वैल्यू का साइज है 10 बाइट्स। अभी N S V P N send response को ये रिटर्न वैल्यू मिलती है तो इसको समझ में आ जाता है कि ओके 10 बाइट्स लिखी गई है मेमोरी में, तो मुझे 10 बाइट्स का रिस्पॉन्स प्रिपेयर करना है अपने यूज़र को भेजने के लिए।
अकॉर्डिंगली वो जो भी बफर साइज़ है उसमें देखता है टेन बाइट्स का जो डेटा प्रोसेस हुआ था उसके हिसाब से उसको रीड करके वो अपने रिस्पॉन्स में यूज़र को टेन बाइट्स का रिस्पॉन्स भेज देता है। तो जो यूज़र ने रिक्वेस्ट किया था वो प्रोसेस हुआ और उतना ही डेटा उस, उसे वापस मिला because उतना ही बफर रीड हुआ टेन बाइट्स का। तो यहाँ पर सब कुछ सही चल रहा है और you know ये एक ये एक स्टैंडर्ड रिक्वेस्ट थी, ऐसे प्रोसेस होगी। अब देखते हैं कि अटैकर की रिक्वेस्ट कैसे प्रोसेस होती है और प्रॉब्लम कहाँ पर है। अब ये अटैकर है, इसको ये पता है कि N S V P N send response ये रिटर्न वैल्यू जो इसको मिल रही है इसके बेसिस पे रिस्पॉन्स देगा, और इस N S V P N send response में कोई ये फंक कोई ये चेक नहीं लगा हुआ है कि जहाँ पर ये रिटर्न वैल्यू जब इसको मिलती है तो ये साथ में ये भी चेक करे कि बफर की साइज़ क्या है। अगर बफर की साइज़ टेन बाइट्स है और रिटर्न वैल्यू में हंड्रेड बाइट्स मिल रहा है तो इसमें अगर कोई चेक नहीं है ये देखने के लिए कि बफर साइज़ तो टेन बाइट्स था, तो ये पूरा का पूरा हंड्रेड बाइट्स का रिस्पॉन्स प्रिपेयर करने का अटैक करेगा अटैकर को भेजने के लिए, क्योंकि इसके कोड में ये चेक नहीं लगा हुआ था कि जहाँ पे इसको ये चेक करना था कि आ, मैं जब भी वैल्यू भेज रहा हूँ यूज़र को, क्लाइंट को, तो मुझे ये चेक करना चाहिए कि मैं जो वैल्यू भेज रहा हूँ, मैं जो रिस्पॉन्स भेज रहा हूँ वो बफर साइज से कम या उसके इक्वल हो, उससे ज़्यादा नहीं। तो ये इसमें चेक नहीं लगा हुआ था। तो आइए अभी देखते हैं कैसे कैसे होगा अटैक, कैसे होगा। तो अटैकर है, उसको ये चीज़ पता है कि ये N S V P N send response के कोड में ये चेक नहीं लगा हुआ है, तो अटैकर बफर साइज जो है, मे बी अटैकर एक रफली गेस करता है कि ओके बफर साइज शायद से टेन बाइट्स होगा या ट्वेंटी बाइट्स होगा। वो भेजता है हंड्रेड बाइट्स की स्ट्रिंग। कैसे भेजता है? ये दो जो पब्लिकली अवेलेबल फंक्शंस हैं इनके ज़रिए। इनको कोई ऑथेंटिकेशन नहीं लगता है एक्सेस करने के लिए, तो ऐसी यूआरएल यहाँ पे वो Netscaler गेटवे का आईपी एड्रेस और आईपी एड्रेस यहाँ फुली क्वालिफाइड नेम डालकर you know DNS name डालकर एक्सेस कर सकता है उन फंक्शंस को। तो इसके ज़रिए वो हंड्रेड बाइट्स का स्ट्रिंग भेजेगा Netscaler पैकेट प्रोसेसिंग इंजन के पास। अब Netscaler packet processing engine S N printf function के साथ बात करेगा और बोलेगा कि मुझे हंड्रेड बाइट्स की स्ट्रिंग आई है। एस एन प्रिंटफ फंक्शन जो है वो देखेगा कि बफर साइज क्या है। वो देखेगा बफर साइज टेन बाइट्स है, तो मुझे यहाँ पर नाइन्टी बाइट्स ट्रंकेट कर देना है स्ट्रिंग में से, नाइन्टी बाइट्स डिस्कार्ड कर देने हैं और सिर्फ टेन बाइट्स ही लिखने हैं।
क्योंकि बफर ओवरफ्लो प्रोटेक्शन देनी है। तो वो मेमोरी में सिर्फ 10 बाइट्स प्रोसेस करवाएगा, बाकी के 90 बाइट्स डिस्कार्ड कर देगा। तो लिखे गए सिर्फ 10 बाइट्स और 90 बाइट्स डिस्कार्ड हो गए। लेकिन जैसा कि मैंने आपको S N printf function की स्लाइड पे बताया था कि S N printf function ये अपने रिटर्न वैल्यू में फीडबैक नहीं देगा कि कितने बाइट्स लिखे गए हैं, वो ये फीडबैक देगा कि टोटल कितने बाइट्स ऑफ स्ट्रिंग प्रोसेसिंग के लिए आए थे। तो जाहिर सी बात है उस कैरेक्टरिस्टिक के बेसिस पे वो फीडबैक देगा कि return value is equals to hundred bytes because hundred bytes की स्ट्रिंग भेजी गई थी। अब यहाँ पर N S V P N send response को जब भी कोड गया, कोड किया गया था डेवलपर्स ने, उनको ये अच्छे से जान लेना चाहिए था कि okay S N printf function का तो ये फीडबैक देना ऐसा नॉर्मल है, वो हमेशा यही बताएगा कि कितनी स्ट्रिंग प्रोसेसिंग के लिए आई थी, ना कि कितनी स्ट्रिंग लिखी गई थी। तो उन्होंने इस, इस N S V P N send response में ऐसा कोई चेक नहीं डाला था कोड में। हम आगे जाके कोड देखेंगे कि जो SecurityUpdate के ज़रिए जब पैच किया गया कोड को तो क्या डाला उसमें, हम अग-, अगली स्लाइड्स पर देखेंगे। तो फिलहाल इतना समझ लीजिए कि 100 बाइट्स अटैकर भेजता है, Netscaler पैकेट प्रोसेसिंग इंजन उसको रिसीव करता है, फिर S N printf function को कॉल करता है, S N printf function देखता है बफर साइज is 10 bytes, वो सिर्फ 10 बाइट्स अलाउ करता है लिखने के लिए मेमोरी में। अपनी रिटर्न वैल्यू में हालांकि वो फीडबैक देगा कि 100 bytes, return value is equals to 100 bytes. N S V P N send response देखेगा, okay return value is 100 bytes, तो ये अज्यूम कर लेगा, मिस इंटरप्रेट कर लेगा कि 100 बाइट्स ऑफ डेटा शायद से मेमोरी में लिखा गया। तो ये अपना रिस्पॉन्स प्रिपेयर करना शुरू कर देगा 100 बाइट्स का। तो अब लिखे तो सिर्फ 10 बाइट्स गए थे मेमोरी में, तो बाकी के 90 बाइट्स ये लाएगा कहाँ से? इस बफर को जब ये कॉल करेगा देखने के लिए कि, कि रिस्पॉन्स भेजने के लिए, तो उसमें तो उसको सिर्फ 10 बाइट्स मिल रहे हैं, लेकिन N S V P N send response misinterpret कर रहा है कि मुझे 100 बाइट्स ऑफ डेटा भेजना है। तो इस बफर में देखता है तो इसको सिर्फ 10 बाइट्स मिलता है। तो सिंस इसको 100 बाइट्स ऑफ रिस्पॉन्स भेजना है तो ये बाकी का 90 बाइट्स जो है बाकी के बफर्स को रीड करके बनाने लगता है। तो मेमोरी में बहुत सारे बफर्स होते हैं, छोटे-छोटे बॉक्स, बॉक्सेस जिनमें डेटा प्रोसेस होता है। तो ये एडजेसेंट जो नेबरिंग उसके बफर्स हैं, नेबरिंग मेमोरी लोकेशंस हैं, उन सब में झांकना शुरू कर देगा और उनमें से डेटा उठाना शुरू कर देगा, और तब तक उठाता रहेगा जब तक ये रिस्पॉन्स इसका 100 बाइट्स का बन ना जाए। और जैसे ये रिस्पॉन्स फिर 100 बाइट्स का बन गया तो ये अपने रिस्पॉन्स सेंड कर देता है अटैकर को।
अब जब N S V P N send response ये हंड्रेड बाइट का रिस्पॉन्स बना रहा है और और साइड के नेबरिंग मेमोरी लोकेशंस को देख रहा है, इस उठा रहा है वहाँ से डेटा, तो ऐसा होता है कि नेबरिंग मेमोरी लोकेशंस में कभी-कभी अगर अटैकर ये प्रोसेस जारी रखता है तो उसको सेशन टोकन, सेशन कुकीज़ भी मिलने शुरू हो जाते हैं इसके ज़रिए, इस अटैक के ज़रिए। तो वही यहाँ पे हो रहा है। तो इस पूरे प्रोसेस को बोलेंगे बफर ओवर रीड अटैक। तो बफर ओवर रीड अटैक क्या है? अटैकर you know simply इस N S V P N send response को ज़्यादा डेटा रीड करवा रहा है मेमोरी से, तो यह है बफर ओवर रीड अटैक। तो अब इसको ये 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 वाला होस्ट हेडर और ये गेट एच टी टी पी हम ये बाद में देखेंगे अटैकर ये क्या कर क्या करता है इसके साथ। बट ये जो अटैक है ओवरऑल, जहाँ पर एक लार्जर साइज की स्ट्रिंग भेजना, उसको फिर N S V P N send response के ज़रिए उस स्ट्रिंग के साथ साथ बाकी मेमोरी लोकेशन से भी डेटा रीड करवाना और फिर रिस्पॉन्स लेना, ये जो अटैक अटैकर करवा रहा है इसको बफर ओवर रीड अटैक कहते हैं। क्या होता है बफर ओवर रीड? जैसे कि हमने समझा, तो unlike a buffer overflow, buffer overflow वो है जहाँ पर बहुत सारा डेटा, आई मीन जितना मेमोरी साइज डिसाइडेड है उससे ज़्यादा डेटा अगर मेमोरी में राइट हो जाता है या अटैकर राइट करवा देता है, एप्लीकेशन को क्रैश करवा देगा वैसा करके, तो उसको बफर ओवरफ्लो अटैक बोलते हैं। लेकिन बफर ओवर रीड उसका ऑपोजिट है, जहाँ पर you know adjacent memory location से मेमोरी में से ज़्यादा डेटा रीड करवाया जा रहा है एक क्वेरी भेज के, एक स्ट्रिंग भेज के, तो इसको बफर ओवर रीड अटैक कहेंगे। बफर ओवरफ्लो जब आपने ज़्यादा डेटा राइट करवा दिया मेमोरी में, जितना जितना साइज का लिमिट है उससे ज़्यादा डेटा भेज दिया और एग्जीक्यूट करवा दिया, उसको कहेंगे बफर ओवरफ्लो। और जहाँ पर ज़्यादा डेटा रीड करवा लिया मेमोरी से, उसको कहेंगे बफर ओवर रीड। तो यहाँ पर वही हो रहा है, N S V P N send response के पास ये चेक नहीं है देखने के लिए कि मैं अगर रिस्पॉन्स भेज रहा हूँ तो मुझे ये चेक करना चाहिए कि मेरा रिस्पॉन्स बफर साइज की लिमिट जो डिसाइडेड है उससे कम है या नहीं, और वो चेक नहीं डाला है इसके कोड में। तो इसीलिए जब S S N printf function जब इसको रिटर्न वैल्यू में बताता है हंड्रेड बाइट्स, तो ये सीधे सीधे हंड्रेड बाइट्स का रिस्पॉन्स प्रिपेयर करना शुरू कर देता है बाकी के मेमोरी लोकेशंस में भी झांक कर रीड कर कर। तो ये प्रॉब्लम हो रही है।
तो आइए अब देखते हैं कोड कैसा दिखता है। तो ये वल्नरेबल कोड है N S triple A O function का, जिसमें ये N S V P N send response function call हो रही है। तो ये वल्नरेबल कोड है, ओरिजिनल कोड, जहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर ये वेरिएबल है जहाँ पर S N print F function को कॉल किया जा रहा है और S N print F function you know print का आउटपुट रिडायरेक्ट रिडायरेक्ट कर करके उसको रीड करवा कर रहा है। और ये यहाँ पर जो है ओ एक्स ट्वेंटी थाउजेंड, ये बफर की साइज़ लिमिट है जो इस कोड में है कि इतनी ही साइज़ अलाउड है। और यहाँ पर जब यही variable N S V P N send response के फंक्शन को कॉल कर रहा है क्लाइंट को डेटा भेजने के लिए, तो यहाँ पर S N print F function और N S V P N send response का इंटरेक्शन होता है। वो N S S N print F function से रिटर्न वैल्यू लेता है और उसके बेसिस पे इसका रिस्पॉन्स देखिए ये ज़्यादा भेज रहा है, हाँ, जितना मेमोरी है उससे ज़्यादा भेजता है। तो यही प्रॉब्लम हो रही है। और अभी अगर हम देखें तो पैच्ड कोड कैसे दिखता है। पैच्ड कोड यहाँ पर अगर आप देखोगे तो पैच्ड कोड में ये कंडीशन डाली गई है, इफ कंडीशन. तो ये वाला जो इतना हिस्सा है ये पहले नहीं था, जो कि अब डाला गया है कोड में, जो कि इसका पैच रिलीज़ हुआ उसमें। तो इसमें अगर आप देखोगे तो ऊपर का तो सब हिस्सा सेम है, ये बफर साइज़ है यहाँ पर, लेकिन अब N S V P N send response जब अपना रिस्पॉन्स भेजेगा क्लाइंट के लिए तो वो ये ये ज़रूर चेक करेगा ये इस लेस देन वैल्यू के साथ कि क्या मेरा रिस्पॉन्स जो है वो ये जो बफर साइज़ लिमिट है यहाँ पर डिसाइड की गई, क्या इससे कम है। अगर इससे ज़्यादा है तो वो उसको नहीं भेजेगा। तो ये इफ़ कंडीशन डाली गई है, तो इसके ज़रिए इस बफर ओवररीड अटैक को प्रिवेंट किया गया। तो दैट्स it then. अभी ये दोनों कोड के ज़रिए हमने समझा कि कहाँ पर कोड में प्रॉब्लम है, क्या कंडीशन मिसिंग थी, क्या चेक मिसिंग था इस कोड में। अब देखते हैं कि इसको एक्सप्लॉइट करना कितना आसान है। uh, ये CVE को 2023-4966, इस CVE को कॉमन vulnerability स्कोरिंग सिस्टम के हिसाब से आउट ऑफ 10 9.6 की रेटिंग मिली है। 9.6 मतलब ये बहुत ही क्रिटिकल हो जाता है। और जब भी ये 9.6 है, ये ये common vulnerability system score decide करता है एक vulnerability के लिए, तो उसमें ये भी क्राइटेरिया देखा जाता है कि इस vulnerability को एक्सप्लॉइट करना कितना आसान या मुश्किल है। अगर आसान है तो स्कोर बढ़ जाएगा।
तो इसीलिए ये भी एक फैक्टर है इस vulnerability में कि जहाँ पर common C V S score C V S system ने ये देखा जो कि कॉमन vulnerability सिस्टम जो कि बॉडी है जो स्कोरिंग देती है vulnerabilities के लिए, उन्होंने ये देखा कि इस vulnerability को एक्सप्लॉइट करना बहुत ही आसान है। कोई भी ऐसा व्यक्ति जो बेसिक वेब रिक्वेस्ट की जानकारी रखता हो इस vulnerability को एक्सप्लॉइट कर सकता है बहुत ही फ्रीली अवेलेबल टूल्स के साथ। और दो एलिमेंट्स हैं, H T T P get method और कस्टम होस्ट हेडर, जिनको यूज़ करके इस vulnerability को एक्सप्लॉइट किया जा सकता है। फ्री टूल्स भी हैं, ट्रायल टूल्स भी हैं, जैसे कि पोस्टमैन है, सी यू आर एल है, बर्प सूट खैर एडवांस्ड है, लेकिन ऐसे बहुत सारे टूल्स हैं जिनको यूज़ करके बहुत ही आसानी से इस vulnerability को एक्सप्लॉइट किया जा सकता है। नेक्स्ट स्क्रीन पर हम देखेंगे पोस्टमैन का स्क्रीनशॉट। ये वाला मैंने अपनी लैब से लिया है। मैं एक्चुअल मेरे पास Netscaler गेटवे अपने लैब में नहीं है जिससे मैं इस vulnerability को एक्सप्लॉइट कर पाऊँ, तो इसीलिए मैंने एक्चुअल डेमो या एक्चुअल स्क्रीनशॉट्स कुछ यहाँ पर रिकॉर्ड नहीं किए हैं, because मेरे लैब में Netscaler गेटवे नहीं है और Netscaler गेटवे बहुत ही कॉस्टली आता है और इतने पैसे हैं नहीं मेरे पास। और शोडन पे, सेंसिस, ऐसे स्कैनिंग इंजन्स पे आपको बहुत सारे एक्सपोज्ड Netscaler मिल जाएंगे पब्लिकली अवेलेबल, बट बहुत इनको सिंपली उठा के आप exploitation या सिक्योरिटी रिसर्च या पेनिट्रेशन टेस्टिंग नहीं कर सकते, because owner की परमिशन और ये सारी चीज़ें लगती हैं, because legal और एथिकल एस्पेक्ट्स को ध्यान में रखा जाना चाहिए। उनका कॉन्टेक्स्ट माइंड में रखते हुए आप ये vulnerability testing, penetration testing नहीं कर सकते। बट खैर मैं बता रहा हूँ कि अटैक कैसे क्राफ्ट होगा स्क्रीनशॉट में। तो पोस्टमैन में आप जब भी पोस्टमैन ओपन करते हो तो आपको यह यहाँ से इस ड्रॉप डाउन से आपको एच टी टी पी का मेथड सिलेक्ट करने का ऑप्शन मिलता है। गेट मेथड एक रिक्वेस्ट सेंड करने का you know method है। अलग अलग मेथड्स हैं एच टी टी पी के, उसमें से get method is to get the page. जब भी आप गूगल भी एक्सेस कर रहे हो, कुछ भी ओपन कर रहे हो, तो आप गेट मेथड का इस्तेमाल कर रहे हो सर्वर को कॉल करने के लिए, रिक्वेस्ट भेजने के लिए। गेट मेथड आप चूज़ करोगे, यहाँ पर आप नेट्स वल्नरेबल Netscaler गेटवे का आईपी एड्रेस दोगे और ये फंक्शंस को कॉल करोगे। कॉल करने से पहले आप ये दो एलिमेंट्स हैं, होस्ट हेडर और कनेक्शन हेडर, इन दोनों को मॉडिफाई करोगे। होस्ट हेडर ये है कि होस्ट हेडर में ए वैल्यू, इसका मतलब ये, तो इस कोड का मतलब ये है कि ए वैल्यू 24,812 टाइम्स रिपीट की जा रही है इस रिक्वेस्ट में। ये एक आर्बिट्रेरी नंबर है, आप यहाँ पर कुछ भी ले सकते हैं। मैं जिन सिक्योरिटी रिसर्चर्स के आर्टिकल को रेफर कर रहा था, उन्होंने ऐसा कोड इस्तेमाल किया था अपने लैब में इसको एक्सप्लॉइट करने के लिए और रिस्पॉन्स में सेशन कुकीज़ उनको मिल गई, तो इसीलिए मैंने ये दिखाया है। आप ए के ज़रिए यहाँ पे बी भी लिख सकते हो, सी भी लिख, कुछ भी लिख सकते हो, because host header में होस्ट नेम आता है तो आप कुछ भी लिख सकते हो और रिपीटेड वैल्यू भी आप कोई भी ले सकते हो। जितनी ज़्यादा लोगे उतना बफर्स आपको इंटेंशन यहाँ पे इस ये वैल्यू लेने का ये है कि आप बफर साइज़ को क्रॉस करो, जो भी बफर साइज़ की लिमिट जो डिसाइडेड है Netscaler के पैकेट प्रोसेसिंग इंजन में, उसको आप क्रॉस करो ताकि आपको रिस्पॉन्स में जितना आप, आपने भेजा है उतना ही रिस्पॉन्स मिले उससे ज़्यादा इन रिस्पॉन्स। कनेक्शन में क्लोज डिसाइड किया है because आप रिपीटेड रिक्वेस्ट भेजोगे तो एवरी इंडिविजुअल कनेक्शन का इंडिविजुअल रिस्पॉन्स रहेगा, तो आपको रिस्पॉन्स को एनालाइज करने में ईजी ईजी होगा। तो ये दो एलिमेंट्स को आप मॉडिफाई कर सक करके ये वाली रिक्वेस्ट अगर भेजोगे Netscaler वल्नरेबल वर्जन को, वल्नरेबल डिवाइस को, तो रिस्पॉन्स कुछ ऐसा मिलेगा जहाँ पर आपको ये ऊपर वाले तो एच टी टी पी के हेडर्स हैं जो लगते हैं, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आपका एक्चुअल कंटेंट यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। जैसे आपको ऐसे कुछ अनरीडेबल कैरेक्टर्स देखने मिल जाते हैं तो इसका मतलब ये समझ लेना चाहिए कि मेमोरी से डेटा उठकर आ रहा है, और आप रिपीटेडली ऐसे रिक्वेस्ट भेजते रहोगे तो धीरे बहुत सारे डेटा रिस्पॉन्स आता रहेगा आता रहेगा और रिस्पॉन्स यहाँ पे आपको बॉडी में दिखेगा नीचे इसके Netscaler के, और ये रिस्पॉन्सेज जो आएंगे ये इन रिस्पॉन्सेज में आपको सेशन कुकीज़ देखने मिल जाएंगे। और you know ये यही एक एसेट नोट करके एक सिक्योरिटी फर्म है जिनके रिसर्चर्स ने अपने इस आर्टिकल में ये रिस्पॉन्स पेस्ट किया है और पूरा अटैक का एनालॉजी उन्होंने पेस्ट किया है, उन्होंने कैसे एक्सप्लॉइट करके कैसे रिस्पॉन्सेज हासिल किए और क्या डेटा दिखता है, तो उन्होंने पूरा ये रिस्पॉन्स और गेट रिक्वेस्ट भी वहाँ पर पेस्ट किया है अपने आर्टिकल में। अगर आपको डीप डाइव करना है तो आप इनका आर्टिकल ही ज़रूर रेफर कर सकते हो। तो that's it then. ये कुछ रेफरेंसेस हैं जिनके ज़रिए मैंने रिसर्च की थी अपना ये वीडियो बनाने के लिए। और सबसे पहले I think 25 अक्टूबर को एसेट नोट डॉट आई ओ ये वाली सिक्योरिटी रिसर्च फर्म ने, इन्होंने ये vulnerability कैसे एक्सप्लॉइट की जाती है और कैसे सेशन कुकीज़ उठाई जाती हैं रिस्पॉन्सेज के ज़रिए लॉग्ड इन यूज़र्स की, इसको इन्होंने दर्शाया था अपने इस रिसर्च में। और इसके बाद बहुत सारे जितने आर्टिकल्स पब्लिश हुए ऑनलाइन, उसके बाद से जितना भी वर्क इस पर पब्लिश हुआ उन सारों ने एसेट नोट डॉट आई ओ को के इन रेफरेंस को यूज़ करके अपना वर्क पब्लिश किया है। और तो एसेट नोट डॉट आई ओ का मैं बहुत ही शुक्रगुजार रहूँगा उनके सिक्योरिटी रिसर्चर्स का कि बहुत ही अच्छी रिसर्च पब्लिश की है उन्होंने यहाँ पर, और जिसके ज़रिए ये वीडियो का बनना पॉसिबल हो पाया। तो ऑल राइट then, अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा हो तो लाइक और subscribe कीजिए और शेयर कीजिए अपने सिक्योरिटी कॉन्टैक्ट्स के साथ। मैं जब भी कोई ऐसी नई vulnerability आएगी जो क्रिटिकल होगी तो उस पर वीडियो बनाऊंगा और अलग-अलग CybersecurityTopics पर वीडियो बनाकर अपने चैनल पर डालता रहूँगा। तो ऑल राइट then, आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.